हेलो फ्रेंड्स, आप देख रहे हैं आपका चैनल Share Bazar with Ayush. और दोस्तों इस वीडियो में चर्चा करने वाले हैं Adani wilmar के पहले क्वार्टर के नंबर्स के बारे में। फर्स्ट क्वार्टर के नंबर्स जो है Adani wilmar के निकल के आ चुके हैं। किस प्रकार के कंपनी के नतीजे रहते हुए देखने को मिले हैं, इसके ऊपर हम डिटेल एनालिसिस करेंगे। बहुत इंपॉर्टेंट हो जाता है Adani wilmar के नंबर्स को जानना, because जिस प्रकार से रशिया यूक्रेन वॉर चलता हुआ देखने को मिला, सप्लाई साइड पे कितना यहाँ पे कंपनी का इफेक्ट पड़ता हुआ देखने को मिला, रेवेन्यू कितना रहता हुआ देखने को मिला, ये जानना बहुत इंपॉर्टेंट है। तो इस वीडियो में बात करेंगे और यहाँ से पहले एक हज़ार रुपये होता हुआ देखने को मिलेगा नतीजों को देखकर, या फिर पहले पाँच सौ रुपये होता हुआ देखने को मिलेगा। तो कह सकते हैं काफ़ी इंपॉर्टेंट वीडियो होने वाला है। फ्रेंड्स, चैनल से पहली बार अगर आप जुड़े हो, चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कर लीजिएगा। अगर आपको ये वीडियो बढ़िया लगे तो वीडियो को लाइक करके आप ज़रूर जाइएगा। सो फ्रेंड्स, Adani wilmar के नंबर्स पर हम आ चुके हैं। तो सबसे पहले चलिए कंपनी के नंबर्स को देख लेते हैं और सबसे पहले जो बात करेंगे वो बात करेंगे कंपनी के रेवेन्यू फ्रॉम ऑपरेशंस के बारे में। तो दोस्तों यहाँ पर रेवेन्यू फ्रॉम ऑपरेशन है, चलिए रेवेन्यू फ्रॉम ऑपरेशन के आंकड़े को चेक कर लेते हैं। तो फ्रेंड्स, कंपनी का रेवेन्यू फ्रॉम ऑपरेशन जो पिछले साल था करीबन 11,311 करोड़, 11,311 करोड़ से बढ़ के 14,731 करोड़ पे कंपनी का रेवेन्यू फ्रॉम ऑपरेशन आता हुआ देखने को मिला है। यानी कंपनी का रेवेन्यू तो डेफिनेटली ग्रो करता हुआ देखने को मिला है, 11,311 करोड़ से 14,731 करोड़ पे आता हुआ देखने को मिला है। यहीं बात करें कंपनी का क्वार्टर ऑन क्वार्टर रेवेन्यू पे, तो quarter on quarter revenue definitely dip दिखाया है, 14,960 करोड़ से कम होकर 14,731 करोड़। तो डेफिनेटली देखिए इतना बड़ा डिप तो आता हुआ देखने को नहीं मिला है, मात्र दो सौ ढाई दो सौ करोड़ के आसपास आप मान के चल सकते हैं कि हाँ कंपनी का रेवेन्यू डिप किया है, बट गिरता हुआ जरूर देखने को मिला है क्वार्टर ऑन क्वार्टर। अब अगर यहाँ पर देखिए कंपनी की टोटल इनकम को, तो टोटल इनकम दोस्तों यहाँ पर पिछले साल कंपनी के करीबन 11,370 करोड़ के आसपास दर्ज होती हुई देखने को मिलती, 11,369.4 करोड़ पे आती हुई देखने को मिली है, जो इस साल में आते आते 14,783 करोड़, 14,780 करोड़ के आसपास कंपनी की इस बार आपको टोटल इनकम आती हुई देखने को मिली। तो सालाना तो एक अच्छा जंप कंपनी के नंबर्स पे आपको आता हुआ देखने को मिल रहा है। बात करते हैं इनकम की, तो यही बात करें क्वार्टर ऑन क्वार्टर कंपनी की इनकम, तो quarter on quarter definitely dip आया है, 15,022 करोड़, 15,022 करोड़ रुपीस दोस्तों कंपनी की क्वार्टर ऑन क्वार्टर यहाँ पर कह सकते हैं कि इनकम थी, जो कम होकर 14,783 करोड़ पे आती हुई देखने को मिल चुकी है। तो डेफिनेटली क्वार्टर ऑन क्वार्टर तो कंपनी के नंबर्स पे आपको इन साइड ऑफ रेवेन्यू और इन साइड ऑफ इनकम दोनों के अंदर आपको डिप देखने को मिला है। तो कह सकते हैं कि हाँ यहाँ पर तो कंपनी का बिजनेस जो है वो क्वार्टर ऑन क्वार्टर बढ़ता हुआ देखने को नहीं मिल रहा है। अब बात करते हैं कंपनी के खर्चों के बारे में, यानी कंपनी के एक्सपेंसेस के बारे में। तो दोस्तों ये फिगर है कंपनी का टोटल एक्सपेंस का, राइट। टोटल एक्सपेंस कितना रहता हुआ देखने को मिला कंपनी का, पिछले साल तक 11,144 करोड़, इस साल होता हुआ देखने को मिला 14,523 करोड़। सी एक्सपेंस से अगर एक्सपेंस बढ़ भी जाता है तो कोई दिक्कत वाली बात नहीं है, कंपनी का बिजनेस बढ़ा तो एक्सपेंस भी बढ़ते हुए देखने को मिलेंगे, खर्चे भी बढ़ते हुए देखने को मिलेंगे, उस पर कोई दिक्कत नहीं है। इसके बाद का फिगर इंपॉर्टेंट होता है जो प्रॉफिट बिफोर टैक्स होता है, ठीक है, वो उसके बारे में बात करेंगे।
प्रीवियस क्वार्टर में कंपनी का जो दोस्तों एक्सपेंस था वो 14,724 करोड़ था। तो दोस्तों यहाँ पर आपको एक चीज़ साफ साफ देखने को मिल रही है कि कंपनी का जो एक्सपेंस है वो क्वार्टर ऑन क्वार्टर गिरता हुआ देखने को मिला है, लेकिन सालाना कंपनी के एक्सपेंसेस में इंक्रीज आया है। सो इसके बाद का जो फिगर निकल के आता है दोस्तों वो आता है प्रॉफिट बिफोर टैक्स। अब मैं पीबीटी बहुत इंपॉर्टेंट होता है, पीबीटी को जानना इंपॉर्टेंट इसलिए होता है, देखिए इससे पता चलता है कि हाँ कंपनी की क्या स्टोरी रह रही है, क्या कंपनी कामकाज कर पा रही है, कितना प्रॉफिट बचा पा रही है after total income and total expense. Total income minus total expense is equals to PBT, right. दो सौ चौबीस करोड़ दोस्तों कंपनी का पिछले क्वार्टर में, पिछले साल माफ़ करिएगा, यहाँ पर पीबीटी था कितना, 224 करोड़, जो बढ़ के इस बार 260 करोड़ हुआ है। तो हाँ कंपनी के डेफिनेटली आपको देखने को मिलेगा साल भर साल में प्रॉफिट ज़्यादा बढ़ता हुआ तो देखने को नहीं मिला, बट बढ़ता हुआ देखने को मिला 224 करोड़ से बढ़ के 260 करोड़। लेकिन अगर क्वार्टर ऑन क्वार्टर आप देखेंगे तो 298.28 करोड़ का जो कंपनी का यहाँ पे प्रॉफिट था वो कम होके अब 260 करोड़ रहता हुआ देखने को मिल गया है। ये फाइनल फिगर नहीं है, नेट प्रॉफिट की बात करेंगे जिसमें सब टैक्स वैक्स सब ज्वाइन होके नंबर्स आते हैं, सब्सिडरीज का प्रॉफिट ज्वाइन होके आता है। लेकिन अगर अभी आप देखेंगे तो ओवरऑल जो पीबीटी है इसमें यही दिख रहा है कि क्यू ऑन क्यू कंपनी के प्रॉफिट में डिक्लाइन आता हुआ देखने को मिला है एंड वाई ओ वाई कंपनी के प्रॉफिट में बढ़ोतरी आती हुई देखने को मिली है। अब बात करते हैं कंपनी के net profit for the period के बारे में। तो कंपनी का नेट प्रॉफिट देखिए 175 करोड़ का पिछले साल था, इस साल आते आते 193 करोड़ रह गया है। 175 करोड़ से बढ़ के कंपनी का प्रॉफिट जो हो गया है वो 193 करोड़ होता हुआ देखने को मिल गया है। यानी कंपनी का साल भर साल तो प्रॉफिट इंक्रीज हो रहा है। लेकिन अगर आप देखेंगे क्वार्टर ऑन क्वार्टर तो जो 234 करोड़ का कंपनी का मुनाफा था वो घट के 193 करोड़ ही रह गया है। तो दोस्तों नंबर साफ साफ दिख रहे हैं कि quarter on quarter performance company की इतनी बढ़िया आती हुई देखने को नहीं मिली है। क्वार्टर ऑन क्वार्टर हर पैमाने पे कंपनी ने इस बार कह सकते हैं कि यहाँ पर गिरावट दिखाई है, बट सालाना प्रदर्शन कंपनी का बढ़िया रहता हुआ देखने को मिला है। लेकिन एक चीज़ अब इंपॉर्टेंट है कि ये कंपनी का सेकंड स्ट्रेट क्वार्टर हो गया है जहाँ पे कंपनी की जो परफॉर्मेंस है वो क्वार्टर ऑन क्वार्टर बढ़ती हुई देखने को नहीं मिली है। सेकंड स्ट्रेट क्वार्टर, जब क्यू थर्ड से क्यू फोर के नंबर हमने कंपेरिजन करे थे तब भी दोस्तों नंबर्स में दिक्कत आ रही थी, मुनाफा भी कम होता हुआ देखने को मिला, रेवेन्यू में भी दिक्कतें आई। और इस बार भी दोस्तों अगर आप देखेंगे तो वही चीज़ साफ साफ देखने को मिल रही है कि क्वार्टर ऑन क्वार्टर जो परफॉर्मेंस है वो कंपनी का इतना अच्छा नहीं कर पा रहा है, प्लस मार्जिन में भी आपको दबाव आता हुआ देखने को मिला है क्वार्टर ऑन क्वार्टर। एक और दिक्कत कहाँ आती हुई देखने को मिल रही है कंपनी के ईपीएस में। ईपीएस कंपनी का जो 1.54 का था वो 1.49 ही रह गया है, और जो प्रीवियस क्वार्टर में दो तक का ईपीएस पहुंच गया था वो अब 1.49 हो गया। तो क्वार्टर ऑन क्वार्टर भी डिप आती हुई देखने को मिली है, प्लस सालाना भी डिप आती हुई देखने को मिली है। सालाना डिप आने का मेजर कारण क्या है कि जो कंपनी की एक सब्सिडरी है जो पिछले साल तक मुनाफे में थी वो इस बार कंपनी की सब्सिडरी लॉस में आती हुई देखने को मिल गई है।
सब्सिडरी का ये जॉइंट वेंचर करिए, ये जो है दोस्तों वो अगर आप देखेंगे इस बार करीबन चार करोड़ के घाटे में आती हुई देखने को मिली है, जो पिछले साल तक करीबन नौ करोड़ के मुनाफे पे थी, उससे पिछले क्वार्टर में पंद्रह करोड़ के मुनाफे में थी। तो एक जो ईपीएस के गिरने का कारण क्या है कि कंपनी के जो जॉइंट वेंचर है उसके अंदर आपको यहाँ पर लॉस आता हुआ देखने को मिला है। सो नंबर्स ओवरऑल कह सकता हूँ कि यहाँ बढ़िया इतने आते हुए देखने को नहीं मिले कि बहुत खुश हो जाएं। कंपनी का ईपीएस गिरता हुआ देखने को मिला है दोनों यहाँ पर साल भर साल क्वार्टर ऑन क्वार्टर। रेवेन्यू में भी आपको देखेंगे तो रेवेन्यू चलिए अच्छा बढ़ता हुआ देखने को मिल गया, बट मार्जिन्स में बहुत प्रेशर आता हुआ देखने को मिल रहा है। अब कंपनी की कमेंट्री समझ लेते हैं, कंपनी क्या कह रही है। कंपनी कह रही है कि Adani Wilmar का जो यहाँ पर स्ट्रॉन्ग ग्रोथ आता हुआ देखने को मिला है, record strong growth in volumes and revenue in Q one F Y twenty twenty three. ये भी कहा है कि स्ट्रॉन्ग परफॉर्मेंस जो है वो एफ एम सी जी और फूड के बिजनेसेस से आती हुई देखने को मिली है। जो वॉल्यूम है वो पंद्रह परसेंट सालाना बढ़ी है और रेवेन्यू जो है वो तीस परसेंट सालाना बढ़ा है। ये कंपनी की तरफ से बयान आते हुए देखने को मिले। इसकी की हाईलाइट्स भी अगर आप देखेंगे जो कंपनी का ऑपरेटिंग रेवेन्यू है वो तीस परसेंट से बढ़ता हुआ देखने को मिला सालाना। इबिटा जो है वो चौदह परसेंट से बढ़ता हुआ देखने को मिला सालाना। प्रॉफिट बिफोर टैक्स सोलह परसेंट से बढ़ता हुआ देखने को मिला है सालाना और पी ए टी दस परसेंट से बढ़ता हुआ देखने को मिला है सालाना। यही बात करें कि ऑपरेशन हाईलाइट्स की तो कंपनी की जो ओवरऑल वॉल्यूम्स रहती हुई देखने को मिली है वो पंद्रह परसेंट बढ़ी है, जो करीबन one point one nine M M T पे आती हुई देखने को मिल गई है। एडिबल ऑयल का बिजनेस छः परसेंट से ग्रो किया है। Food and F M C G का बिजनेस तिरपन परसेंट से ग्रो किया है सालाना। इंडस्ट्री एसेंशियल्स जो है वो बाईस परसेंट से सालाना ग्रो किए करते हुए। एंड ओवरऑल अगर आप देखेंगे कंपनी का जो फूड एंड एफएमसीजी का रेवेन्यू है वो आठ सौ साठ करोड़ पे आता हुआ देखने को मिला है। एक बात इंपॉर्टेंट कंपनी ने जो कही है कि जो मार्जिन प्रोफाइल है सालाना वो भी इंप्रूव होती हुई देखने को मिली है इस वॉल्यूम ग्रोथ के साथ साथ। तो ठीक है, नंबर्स ओवरऑल में जैसा मैंने आपको कहा कि क्वार्टर ऑन क्वार्टर परफॉर्मेंस मुझे लगता है कि थोड़ी सी मैटर कर रही थी, because जो भी होता हुआ देखने को मिला था ये दिक्कत है डेफिनेटली क्वार्टर ऑन क्वार्टर तो आती हुई देखने को मिली, सालाना तो ग्रो किया ही किया है डेफिनेटली, इसमें कोई डाउट नहीं है। बट अब इंपॉर्टेंट बात निकल के आती कि यहाँ से एक्सपेक्टेशन क्या लगा के चले एक इन्वेस्टर। उससे पहले दोस्तों एक इंपॉर्टेंट बात जो कंपनी तरफ से निकल के आई है वो है डेट के ऊपर। कंपनी ने कहा है कि company paid off entire long term debt. Company ने ये कहा है कि A W L has paid off the entire portion of its long term borrowing. This move will help in improving credit metrics and ratios, enabling us to explore funds at competitive pricing. तो कह सकते हैं कि हाँ, ये अच्छी बात आती हुई देखने को मिली है। कंपनी का डिमांड के ऊपर भी एक बात निकल के आई, तो कंपनी ने ये कहा है कि we expect uptick in the demand in the Q two F Y twenty three, यानी सेकंड क्वार्टर जो रहता हुआ देखने को मिल सकता है, कंपनी मान के चल रही है बढ़िया रह सकता है। ये कहा कि फेस्टिविटीज़ और वेडिंग सीजन जो आता हुआ देखने को मिल रहा है अक्रॉस the country, ये बहुत अच्छा रहता हुआ देखने को मिलेगा और वो पर्टिकुलरली एक्सपेक्ट कर रहे हैं कि ग्रोथ आती हुई देखने को मिलेगी डिमांड के अंदर ज़्यादा रूरल मार्केट से, और एक्सपेक्टेशंस काफ़ी बढ़िया है मानसून से। दूसरी बात दोस्तों अगर आप देखेंगे कंपनी ने क्या कहा है कि जो फंक्शन और हेल्थ ऑयल की कैटेगरीज है वो लगातार ग्रो करती हुई देखने को मिली है। उन्होंने कहा है कि फंक्शनल ऑयल्स और हेल्थ ऑयल्स जो भले राइस ब्रांड हो गया, मस्टर्ड हो गया, ये सब काफ़ी तेज़ी से ग्रो करते हुए देखने को मिल रहे हैं, जो कंपनी ने अपना नियर टर्म आउटलुक बताया है।
अब फ्रेंड्स बात करते हैं स्टॉक के टारगेट्स के ऊपर। सो इंपॉर्टेंट क्या है कि Adani wilmar जिस प्रकार से दोस्तों आज नंबर से पहले रिएक्शन दिया, कोई ज़्यादा पॉजिटिव तो नहीं था, एक पॉइंट छः आठ परसेंट गिरता हुआ देखने को मिला। Adani wilmar के नंबर्स ओवरऑल मुझे लगता है कि ठीक है, इतने भी ज़्यादा बढ़िया आते हुए देखने को नहीं मिले कि आपको मैं कह दूँ कि हाँ आप यहाँ से बढ़ता हुआ देखने को मिलेगा, बट यही कि हाँ गिरावट भी ज़्यादा होती हुई देखने को नहीं मिलनी चाहिए। साढ़े छः सौ रुपये से लेकर छः सौ रुपये का एक स्ट्रॉन्ग सपोर्ट जोन है जहाँ से स्टॉक ने काफ़ी बार बाउंस बैक किया। साढ़े छः सौ रुपये काफ़ी इंपॉर्टेंट सपोर्ट है। आपने एक बहुत बढ़िया तेज़ी देख ली है दोस्तों काउंटर के अंदर लास्ट एक महीने में, जो करीबन बीस परसेंट की आती हुई देखने को मिली है। लेकिन अगर कोई गिरावट होती है तो साढ़े छः सौ पहला सपोर्ट, फिर छः सौ रुपये दूसरा सपोर्ट आएगा और फिर साढ़े पाँच सौ रुपये का जो सपोर्ट जहाँ से बाउंस बैक पहले भी कर चुका है। तो डेफिनेटली काफ़ी इंपॉर्टेंट रहने वाला है। मेरी सलाह तो ये रहेगी कि अगर यहाँ पे गिरावट होती है तो अक्यूमुलेट कर सकते हैं, जिनके पास एग्जिस्टिंग पोजीशंस होल्ड कर सकते हैं with a stop loss of six hundred and fifty rupees. तो फ्रेंड्स इस वीडियो में इतना ही था। होप सो वीडियो बढ़िया लगा होगा। आपका क्या मानना है रिजल्ट्स के ऊपर जरूर बताइएगा। Thank you friends watching this video.